हम तो यहां के छात्रों से जो हमारे अलुमिनीद हैं और जो यहां पढ़ने हैं उनसे निवेदन करेंगे कि वो अपने होस्टिल के चारों तरफ पेड़ लगाएं हम यहां के कर्मचारियों से निवेदन करेंगे कि वो यहां पर पेड़ लगाएं हमारा प्रयास है कि हम अपनी धर्टी को अधिक से अधिक ब्रक्षों से ढखें और जो कि हमें एकनी प्राण वायू प्रदान करते हैं हमेशा ही हमें उत्सुक रहना चाहिए और विश्व विद्याले में वैसे यह अंगोइंग प्रोग्राम है बहुत सारे प्रोग्राम्स में पेर लगाए जाते हैं लेकिन यह समय चुना गया है हरेले का तो मैं बहुत बहुत बधाई देती हूँ खास तोर से जो कौर्डिनेटर डॉक्टर दीपा वी ने फोरे में यह एक्टिवीटी करा रही है यह बहुत अच्छी एक्टिवीटी है और यह मल्टी फेसिटेट एक तरह से प्रोग्राम है या महोत्साव है जिसमें के पहले तो यह पहाड से जुरू हुआ था लेकिन आप काफी एरिया में हरेलेगा पर मनाते हैं यह एक दिन का नहीं है बलकि पूरा वीक या पूरा फोर्टनाइट में आप इसको करते रह सकते ह हम लोग रॉट्री कलब रुद्रपूर कल्यानी नदी जो की लाइफ लाइफ लाइन रुद्रपूर की उसपे काम कर रहे हम लोग तो वो पत्थर चिट्टा से ओर्जनेट होती है और रुद्रपूर से बहते हुए फिर आगे रिवर गंगेज में मिलती है ज्यादस ज्यादस शीव सुरूप ब्रक्षों को लगा करके जिससे कि वह हमारे द्वारा निकाले गए बेस कारवन डाय अक्साइड और अन्य जहरीली गैसों को सोख करके हमें अमरत सुरूप और ऑक्सिजन की आप उर्ति करें आज के दिन की सभी लोगों को शुब कामना है मेरे साथी भाईयों को शुब कामना है हरेला की और ऐसे ही अगर बनाते रहे कोई नों कोई बहाने से तो देश तो खरा हो जाएगा इसके लिए भी कभी हमें बहाना चाहिए होता है मैं आपने सावी साथियों का इस शुब आफसर पर धन्य बाद देता हूं कि वो आज चुटी की दिन पिशी बद्याले में ब्रिक्षा रुपन के लिए आयो है। अलमनाई एलममेटर एडवांस्मेंट एस्सियेशन ने व्रक्षा रुपन का कार्य प्रारंब किया है। और इसमें हम फनों के पौधे लगा रहे हैं हमारे ऐलमनाईज के द्वारा जैसा कि हम सब को पता है कि मत्सी पुराण में कहा गया है कि एक बावडी दस तालाब के बराबर दस तालाब एक पुत्र के बराबर और दस पुत्र एक व्रक्ष के बराबर फल देते हैं। तो इसी को मद्धे नजर रखते हुए हमारे ऐलमनाइस के द्वारा हमने ये व्रक्षारोपन का कारे शुरू किया है और इससे हम आशा करते हैं कि हमारे सारे ऐलमनाइस जुडेंगे हर साल आएंगे और हर साल यहां पर व्रक्षारोपन का कारे करें झाल झाल